रुख करेंगे इस वक्ती बड़ी खबर के जो सहरनपूर से आ रही है सहरनपूर में एक्सपोर्ट फैक्टरी में बीशन आग लगई है एक फैक्टरी है जहाँ पर बीशन आग लगई है दमकल की कई गाड़ियां मौके पर मौझूद है आग में लाखो का सामान जलकर खाक हो चुका है थाना जनक पूरी इलाके के घटना बताई जा रही है तो आपको बता दे इस वक्ती बड़ी खबर है सहरनपूर से जहाँ पर एक एक एक्सपोर्ट फैक्टरी में भीशन आग लगई है आग पर काबू पाने के लिए दमकल की कई गाड़ियां मौके पर मजबू मौझूद है और आग बुझाने की पूरी कोशिश कर रही है जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि आग कितनी भयाना की कि दो मंजिला ये इमारत जलकर पूरी खाख हो चुकी है और जो दमकल के विभाग के जो लोग हैं वो इस आग को बज़ाने के कोशिश कर रहे हैं आप इस सीधी ये एस्क्लूजिव तस्वीर आप देख सकते हैं सीधे आर नाइन टीवी पर आग कितनी भयाने के और जो दुववा है काला दुववे से पूरा आसमान काला हो चुका है हमारे समादाता मीना चौधी हमारे साथ जुड़ी है इस खबर पर तो मीना ये आग लगने की वज़ा क्या बताई जा रही है जिमना ये एक्सपोर्ट फेक्टरी किस चीज की दिसके अंदर किन चीजों का कारोबार होता था कौन कौन से प्रोड़क्ट्स बनते थे जिनमें इतने भीशन आग लगी है जिमना वही अगर बात करे आम जनता को लेकर जो यहाँ पर काम करते थे लिए उनको लेकर तो क्या किसी के हतायत होने की कोई ख़बर है जब यहाँ पर आग लगी थी तो सभी जो मज़़ूर आपर काम कर रहे थे उनको बचा लिया गया और यहाँ पर जब आग लगने के कारण में यहाँ पर पुलिस मौके पर पहुंची दमकल की कई गारिया भी यहाँ पर आग बुझाने के लिए पहुंच गई जहाँ पर दो घंटे में आग पर काबू पाया गया जिमिना महीं क्या किसी दमकल करमचारी ने कोई बात कही है क्या बात सामने आई है कि आग लगने के आखिर असली वज़ा क्या थी जिमिना महीं जिस तरीके से हम तस्वीरों को देख पार है तस्वीरों में दो मंजिला ये इमारत थी जिसके अंदर ये फैक्टरी थी तो क्या ये दोनों मंजिला इमारत तो फैक्टरी थी जहाँ पर आग लगी है जिमिना बहुत बहुत शुक्री आपका हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए